जोस्तों आप सभी साल 2018 में टीवी डास्टी में जी टीप प्रसालित किया गया शो तुस्से हे रापता तो देख रहे होंगे जिसमें कल्यानी मलहार राने और एसी पी मलहार राने का करदार काफी जबर्दस देखने को मिल रहा है जहां कल्यानी के रोल को एक तरफ अपिनीत्री रीमशेग बखुबी बढ़ते पर पेश हर रही है तो दूसरी और मलहार के रोल को हांसम अपिनीता शुहबान अजीम खुबसूरती के साथ निभाते हुए नजर आ रही है जिसमें दोनों कलाकारों के आपसी बॉंडिंग दर्शकों का खूब मन लुभा रही है जिसके चलते ये शो दर्शकों का पसंदीदा शो बना हुआ है लेकिन दोस्तों आपको जान कर हैराने होगी कि तुस्ते है रापता सीरिल के आफ़ेर होने की खबरे पिछले कई महीने से आ रही है पर उस पर कोई भी रियाक्शन नहीं मिल रहा था पर हाल ही में फाइनली इस शो में एक साथ काम करते हुए नजर आए कलाका रीम शेक और शेहबान अजीम ने फाइनली शो के आफ़ेर होने पर रियाक्ट किया है और कुछ ऐसा कहा जिसे आप सुनकर हैरान रहे जाएंगे तो इसने आज की हमारे इस वीडियो में हमाब सभी को सीरियल तुस्से है रापता के आफ़ेर होने पर अपनी ट्रीरीम शेक और अभी ने तब शेहबान अल्जीम के रियाक्शन के बारे में बताएंगे इन सभी बातों से हमाब को इस वीडियो में रूप रूप कराएंगे अगर आप भी इनी सभी बातों को जानना चाते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहे तुस्से हरापता सीरियल इस महीनी के अंत में ओफ़ेर होने वाला है ऐसी खबरे आ रही है कि पिछले काफी समय से जहाँ इस शो को पिछले तीन साल से दर्शकों ने बहुत पसंद किया तो शो के ओफ़ेर होने की खबर से फैंस को जटका भी लगा है पर अभी तक इस शो के किसी भी स्टार ने इस खबर पर हामी नहीं भरी थी लेकिन हाली में इस शो के में लीर कलाकार अभीनीत लीपनेटर रीमशेक और अभीनीत रस्ताबित करते हुए इमोशन होते हुए नजर भी आए तरसलेक मीडिया रिपोर्ट से बाच्चीत के दरान रीम शेक ने कहा कि इस शो में मुझे लीड रोल प्ले करने के लिए कहा गया था ये शो बहुत ही प्यार से बनाया गया था वही शो के को स्टार मेरी फ्रामली की तरह है मुझे गर्व है कि ये शो तीन साल तक चला मेरे लिए ये शो बहुत ही स्पेशल है और खासकर मलहार और कल्यानी की पॉंट टेंग वही मुझे शो के दरान शेहबा नजीम शकुन पांडे और पूरवदी जैसे दोस मिले है और शो को मैं बहुत मिस करूँगी महीं दूसरे तरफ इस शो को लेकर इमोशनल होते हुए अभिनेता शैबान अजीम ने कहा कि इस शो ने मुझे बहुत कुछ दिया है और ये एक खुबसूरत सफर रहा है हालकि मैं एक पुलिस वाले की भूमेकाने भा रहा था मुझे शो में अलग-अलग लोगों के वेश में कई अलग-अलग भूमेकाने भाने पड़ी इस समय तीन साल तक चलने वाले शो के लिए कुछ ऐसा जिस पर हम सभी को बहुत कर्व है मैं अपनी टीम के सदस्य को खास करीम शेक के साथ शूटिंग और बॉंडिंग को बहुत मिस्स करूँगा क्यक्कि वो मेरे एक अच्छी दोस है जब एक साल पहले वो इस शो को छोड़कर चले जाने की योजना बना रही थी तो मैंने उस वक्त उन्हें मना कर दिया और मुझे पता चला कि वो शो को जाने वाली है लेकिन आखिरकार वो रुक गई और ये शो मेरे दिल के बहुत करीब है तो दोस्तों आपको सीरियल तुस से हरापता के आफ़ेर होने पर इन दोनों क अलाकारों के से डिमोश